इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किसी भी फाइल को पेज के दोनों तरब कैसे प्रिंट करते हैं बिना बार बार पेज पल्टे हुए यानि कि ओड और इवन पेज जैसा कि बुक में होता है पेज नमबर एक फिर पेज नमबर दोसी के पीछे ठेक उसी तरीक साइस के उपर मोर आप्शन दिया हुआ है उस पर क्लिक करेंगे तो और और इवन पेज का आप्शन आ जायेगा तो यहां पर देखिए आउड पेज उसके नीचे इवन पेज दिया हुआ है आपको इस अभी चूज कर लें तो मैं और पेज को चूज कर लेता हूँ बात ए आट करने पर आट पेज बने हैं वीडियो जदा लंबी ना हो जाए इसलिए मैंने वीडियो को फास्ट फारवर्ड कर दिया है ताकि वीडियो चोटी से चोटी बने तो आप सभी आट पेज लगबग प्रिंट हो चुके हैं तो एक बार मैं इसे दिखा भी देता हूँ फिर बताता हूँ पेज को कैसे लगाना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पहला पेज है उसके पीछे दूसरे पेज की जगा खाली है तीसरा पेज प्रिंट मैं वैसे ही यहाँ पर रख देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो देखे कुछ इस तरह से पेज निकला था तो जो हिस्सा पहले निकला था यानि आगे की तरह पर वो हिस्सा मैं सही से दिखा देता हूँ यह देखिए यह निकला हिस्सा है यानि कि यह है यह पहले प्रिंट होके निकला है तो आप क्या करेंगे सिंपल सा पेज को पलट देंगे पलटने के बाद से जो हिस्सा पहले निकला था उसी हिस्से को दुबारा से printer में डाल देंगे और डाल के सही से page को adjust कर देंगे अब दुबारा से हम लोग चलते हैं computer screen पर अब दुबारा से उसी file पर control पिक करेंगे और इस बार even page को print करेंगे तो more option में जाएंगे more option में जाने के बाद से इस बार even page को select करेंगे select करने के बाद से print का command देंगे तो अब ही आप देख सकते हैं इस बार even pages print होना शुरू हो गए हैं उसी page के पीछे की तरफ जो की blank page बचे हुए थे even page की जगा जो की खाली थी तो इस तरह से आप page के दोनों तरफ बड़ी आसानी से बिना बार बार page पल्टे हुए print कर सकते हैं देखिए जो page खाली था उसके पीछे print हो चुका है वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना गुलें मिलते हैं आपसे एकली वीडियो में झाल झाल